दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत है studywithdssirji के official YouTube channel Access Academy पर। दोस्तों 12460 शिक्षक भर्ती में स्कूल आवंटन को लेकर के बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है, जिसको आप सभी के साथ इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। क्या फरवरी में होगा आप सभी चयनित साथियों का स्कूल आवंटन? आप चयनित सभी साथी ये तैयारी कर लें अपने स्कूल आवंटन को लेकर के। तो सभी खबरों को विस्तार पूर्वक जानेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट करें प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों देख लेते हैं बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में चयनितों के स्कूल आवंटन को लेकर के क्या बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है। दोस्तों यहाँ पर आप सभी लोग देख सकते हैं एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है सिद्धार्थनगर जनपद से। दो शिक्षकों का संदिग्ध मिला शैक्षिक, शैक्षणिक दस्तावेज, काउंसलिंग में पकड़े जा चुके हैं दो आवेदक। 16 शिक्षकों के प्रमाण पत्रों की विभाग करा रहा है जांच। दोस्तों आप सभी के स्कूल आवंटन में एक कहीं ना कहीं ये भी कारण है देरी का, जिस तरीके से फर्जी आवेदकों के द्वारा काउंसलिंग कराई गई और उसके बाद नियुक्ति पत्र प्राप्त करने का प्रयास किया गया है। जब विभाग को डाउट हुआ तो विभाग जो है प्रमाण पत्रों की जांच करा रहा है और प्रमाण पत्रों की जांच जो है इंटरनल रूप से चल रही है, आप सभी को बुलाकर नहीं किया जा रहा है कोई भी जांच पड़ताल। और इसलिए आप सभी को बता दें ऐसी कार्रवाई आपको सभी जनपदों में देखने को मिल सकती है। और इस खबर को जरा देख लेते हैं कि बेसिक शिक्षा विभाग में फर्जीवाड़ा थमने का नाम नहीं ले रहा है। पिछले दिसंबर में काउंसलिंग के दौरान दूसरे के शैक्षणिक प्रमाण पत्र पर नौकरी हासिल करने की कोशिश में पकड़े गए थे। दोनों को बीएसए की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर जेल भेजा गया। इसके बाद चयनित शिक्षकों के दस्तावेज का सत्यापन सख्ती से हुआ तो 16 चयनित आवेदकों के प्रमाण पत्र आधार कार्ड से मैच नहीं हुए। इनका दोबारा दस्तावेज सत्यापन कराया जा रहा है, जिनमें मऊ जिले के दो महिला आवेदकों का प्रमाण पत्र संदिग्ध मिला है। दोनों सगी बहनें हैं। विभाग इनके दस्तावेज को संदिग्ध मानकर जांच करा रहा है। इसके भनक उनके स्वजन को हुई तो वह बीएसए कार्यालय पहुंच गए और यह कहने लगे कि दोनों बहनों को नौकरी नहीं करनी है, विभाग उनके दस्तावेज लौटा दे। कोर्ट के आदेश पर शिक्षकों के 302 पदों के लिए कराई गई काउंसलिंग में उनतीस दिसंबर को काउंसलिंग कराकर लौट रहे दो फर्जी आवेदकों को बीएसए ने पकड़वाकर जेल भिजवा दिया था। दोनों पर शक होने पर बीएसए ने उन्हें रेलवे स्टेशन से बुलाकर सदर पुलिस को सौंपा था। दोनों आरोपित कानपुर जिले के रहने वाले हैं। दूसरी काउंसलिंग में आधार का सत्यापन न होने से 16 चयनित शिक्षकों को नियुक्ति पत्र विभाग ने नहीं दिया है। उनके दस्तावेज को सत्यापन के लिए भेजा गया है। इनमें भी दो सगी बहनों के शैक्षणिक प्रमाण पत्र संदिग्ध मिले हैं। इनमें एक का पति सेना में नौकरी करता है जबकि दूसरे का खेतीबाड़ी। उन्हें इसी इसकी भनक लगी तो वह बीएसए कार्यालय पहुंच गए और अपनी पत्नियों के दस्तावेज मांगने लगे। उन्होंने कहा कि उन्हें नौकरी नहीं करानी है। इस पर विभाग का संदेह और गहरा हो रहा है या वह अभी कुछ भी कहने से किनारा कर रहा है। दस्तावेज की जांच रिपोर्ट आने के बाद ही कुछ कहा जा सकेगा। न्यायालय ने भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगा रखी है और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, और यहाँ पर दोस्तों आप सभी लोग देख सकते हैं जो न्यायालय की रोक है भर्ती पर, उससे रिलेटेड भी इस कोने में आप सभी के लिए इंपॉर्टेंट अपडेट दे दी गई है कि न्यायालय ने भर्ती प्रक्रिया पर लगा रखी है रोक। बेसिक शिक्षा विभाग ने 16 को छोड़कर सभी को नियुक्ति पत्र भी सौंप दिया था। हालांकि न्यायालय ने भर्ती प्रक्रिया पर रोक लगा दिया है, इसे किसी को भी विद्यालय नहीं अलॉट हुआ है। और आप सभी लोग जानते हैं बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में चयनित साथियों को स्कूल अलॉटमेंट नहीं किया गया है। सचिव सर से जब मुलाकात की गई, बात की गई, तो सचिव सर ने यह कहा कि दो तारीख की कोर्ट सुनवाई के बाद ही स्कूल अलॉटमेंट किया जाएगा। ऐसा सचिव सर से मिलने वाले साथियों की तरफ से जानकारी कही दी जा रही है। लेकिन सचिव सर एक तरफ ये भी कह रहे हैं कि स्कूल अलॉटमेंट पर सुप्रीम कोर्ट के स्टेटस क्यू का कोई जो है रोक नहीं है और कोर्ट के आदेश में भी यह चीज मेंशन है कि केवल और केवल वैकेंट सीट पर रोक है और इसलिए स्कूल अलॉटमेंट पर रोक नहीं है दोस्तों। लेकिन यहाँ चीजें जो हैं वो इंटरनल विभागीय जांच जो दस्तावेज की चल रही है उसकी वजह से आप सभी के स्कूल आवंटन को लेकर के डिले हो रहा है दोस्तों। और कहीं ना कहीं ये कार्रवाई बहुत जरूरी है, क्योंकि इस तरीके से अगर फर्जी आवेदक नौकरी पा जाएंगे, जो फेयर कैंडिडेट हैं, कहीं ना कहीं उनके हक को मारने का प्रयास किया जा रहा है ये फर्जी कैंडिडेट की तरफ से। तो विभाग की तरफ से इस तरीके की कार्रवाई जरूर सुनिश्चित की जानी चाहिए। बेहतर तरीके से डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना चाहिए और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद ही आगे की कार्रवाई सुनिश्चित की जाए, क्योंकि आपको बता दें बहुत सारे ऐसे फेयर कैंडिडेट हैं, अच्छे मार्क होने के बावजूद भी उनका चयन नहीं हो पाया है इसी तरीके के कुछ फर्जी अभ्यर्थियों की वजह से। ऐसे में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जिस तरीके से विभाग इंटरनल रूप से करा रहा है, जरूर कराए, अवश्य कराए, लेकिन चीजें अगर इसकी वजह से स्कूल आवंटन को लेकर के डिले हो रहा है तो विभाग की तरफ से एक छोटा सा नोटिफिकेशन जरूर जारी किया जाना चाहिए, जिससे चयनित साथी जो मानसिक रूप से परेशान हो रहे हैं अपने स्कूल अलॉटमेंट को लेकर के, सोशल मीडिया के माध्यम से उन्हें डेली टार्चर किया जा रहा है कि आपका स्कूल अलॉटमेंट नहीं होगा, कोर्ट चलो याची बनो, इस तरीके की चीजें की जा रही, कोर्ट में हमें अपना अधिवक्ता उतारना, ये सारी बातें चल रही। अगर विभाग की तरफ से एक छोटी सी नोटिफिकेशन इशू करते हुए बोल दिया जाता कि बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में चयनित साथियों के स्कूल अलॉटमेंट से पहले विभाग डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद चयनितों को स्कूल अलॉट किए जाएंगे, तो चयनित साथी इतना परेशान नहीं होते दोस्तों। और आप सभी को बता दें, अगर विभाग की तरफ से स्कूल अलॉटमेंट को लेकर के कोई समय लेना था तो विभाग की तरफ से एक विज्ञप्ति जारी कर दी जाती कि बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में चयनित सभी साथी जो नियुक्ति पत्र पा चुके हैं उनका स्कूल अलॉटमेंट नए सेशन में किया जाएगा। तो ऐसे में एक अप्रैल तक चयनित साथी बेफिक्र होकर के अपने कार्यों में लगे रहते और स्कूल अलॉटमेंट के लिए नए सेशन का इंतजार करते। लेकिन विभाग की तरफ से कोई भी स्पष्टीकरण या कोई भी नोटिफिकेशन न जारी किया जाना ही चयनितों के मानसिक परेशानी का एक सबब बना हुआ है। अब जो इस तरीके की खबरें निकलकर प्रिंट मीडिया के माध्यम से आ रही हैं, ये चीजें कहीं ना कहीं राहत जरूर पहुंचाएंगी, लेकिन चयनितों को स्कूल आवंटन के लिए जरूर अपना प्रयास करते रहना चाहिए। अब इस पूरे प्रकरण पर वहां के जिला बेसिक शिक्षा अधिकारी महोदय का क्या स्टेटमेंट है उसको देख लेते हैं। काउंसलिंग के बाद कई लोगों के दस्तावेज संदिग्ध प्रतीत हो रहे हैं, इसकी अभी जांच कराई जा रही है। जांच के बाद जिसकी भी दस्तावेज फर्जी मिलेंगे उनके विरुद्ध मुकदमा दर्ज कराया जाएगा और ये कार्रवाई बिल्कुल होनी चाहिए, हंड्रेड परसेंट होनी चाहिए। अगर फर्जी डॉक्यूमेंट्स के भी पर आप नौकरी पाएंगे तो ये मेहनत करके जो पढ़ाई की है, डॉक्यूमेंट कलेक्ट किए हैं, इनको नौकरी कब मिलेगी दोस्तों। वहीं एक और देख सकते हैं, पकड़े जा चुके हैं 121 पर नहीं रुका फर्जीवाड़ा। बेसिक शिक्षा विभाग ने फर्जी दस्तावेज के सारे नौकरी पाने वाले 121 फर्जी शिक्षकों को पकड़ा है। मामले की जांच अभी भी एसटीएफ कर रही है। इसके बावजूद 302 पदों पर नियुक्ति में चार मामले फर्जी पकड़ में आ चुके हैं। पकड़े जाने के बावजूद फर्जीवाड़े में शामिल लोग जिले में फिर से गड़बड़ी की कोशिश किसके इशारे पर कर रहे हैं, ये भी एक बड़ी अपडेट है। तो साथियों, इस तरीके से अगर फर्जीवाड़े पर नकेल कसी जाएगी तो फेयर कैंडिडेट के लिए ये बेहतर होगा और थर्ड काउंसलिंग में उन सभी साथियों को एक बेहतरीन मौका मिल सकता है ज्यादा से ज्यादा रिक्त पदों पर, क्योंकि जो फर्जी होंगे उन्हें बाहर जरूर किया जाएगा, ये विभाग ने स्पष्ट संकेत दे दिया है। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं इस बड़ी अपडेट के बाद क्या आप सभी का फरवरी में स्कूल अलॉटमेंट हो जाएगा। दोस्तों, बिल्कुल चांसेस हैं, जिस तरीके से डीजी मैम ने आश्वस्त किया है मिलने वाले साथियों को कि फरवरी में आप सभी के स्कूल अलॉटमेंट को लेकर के कार्रवाई सुनिश्चित की जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कि डीजी मैम की तरफ से जो आश्वासन अभ्यर्थियों को दिया गया है उस पर कार्रवाई जरूर सुनिश्चित की जाएगी और चयनित साथियों के स्कूल अलॉटमेंट जल्द से जल्द किया जाएगा और सभी चयनित साथी बिल्कुल टेंशन फ्री होकर के रहें, किसी भी तरीके से कोई परेशानी ना लें अपने ऊपर, क्योंकि सारी चीजें होंगी, सब कुछ होगा। लेकिन आप सभी साथियों को बता दें, आप सभी को प्रयास करना बहुत ही आवश्यक है। और एक सबसे बड़ी बात आप सभी साथियों को बता दें, कल मैंने जो अपना एफर्ट किया था बारह चार सौ साठ शिक्षक भर्ती के सापेक्ष में, उसकी जानकारी आप सभी के साथ वीडियो के माध्यम से डिस्कस की थी। तो उस वीडियो पे सबसे पहले जिनकी तरफ से जो है उंगली उठाई गई थी, उनकी तरफ से आज खुद बोला जा रहा है कि आप अपने सांसद, मंत्रियों, विधायकों से सचिव सर, बेसिक शिक्षा मंत्री संदीप सिंह जी को फोन करा करके बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती में स्कूल आवंटन को लेकर के कार्रवाई सुनिश्चित करें। लेकिन साथियों, आप सभी को बता दें, उनकी बातों पर अमल करने से पहले आप सभी लोगों को उनके लिए प्रूफ जरूर बना के रखना होगा, क्योंकि उनको प्रूफ दिखाना पड़ेगा कि आपने किसी से बात की है या फर्जी बोल रहे हैं। क्योंकि आप सभी लोग जानते हैं कि इस भर्ती में भर्ती को आगे बढ़ाने वाले लोग कम और भर्ती को फंसाने वाले ज्यादा लोग हैं और इसीलिए यह भर्ती अभी तक फंसी हुई, वरना आप सभी का अब तक स्कूल अलॉटमेंट हो चुका होता। अब स्कूल अलॉटमेंट को लेकर चयनितों को क्या बड़ी कार्रवाई सुनिश्चित करनी है, उससे जुड़ी हुई अपडेट आप सभी लोग देख सकते हैं।
यहाँ पे आप दोस्तों देख सकते हैं कि 12,460 शिक्षक भर्ती में जो स्कूल अलॉटमेंट को लेकर के जो अपडेट है, यदि सचिव सर ने कोर्ट सुनवाई के बाद आवंटन करने के लिए कहा है तो सचिव सर से मिलने से पहले, यानी सचिव सर ने बोला है कि कोर्ट की सुनवाई के बाद ही आप सभी चयनितों का स्कूल अलॉटमेंट किया जाएगा। सचिव सर ने बोला था कि 2 फरवरी कोर्ट सुनवाई के बाद, अगर ऐसा बोला है सचिव सर ने तो 2 फरवरी की अब सुनवाई होने वाली है नहीं, तो 2 फरवरी की सुनवाई के बाद सचिव सर से चयनित मिल करके अपनी बात रख सकते हैं कि सर कोर्ट सुनवाई अब आगे जो है मूव फॉरवर्ड हो गई है, ऐसे में हम सभी के स्कूल आवंटन को लेकर के कोई भी जो प्रयास या कार्रवाई आपकी तरफ से हो सकती है उसे करते हुए हम सभी को विद्यालय में भेजा जाए। अपनी बात रखने में कोई दिक्कत नहीं है। सचिव सर से मिलने से पहले माननीय मुख्यमंत्री जी के जनता दरबार में और सभी मंत्रियों एवं विधायकों के यहाँ स्कूल आवंटन के लिए निवेदन करना चाहिए। यदि संभव हो तो सभी विधायकगण एवं मंत्री जी से माननीय मुख्यमंत्री जी एवं शिक्षा मंत्री जी को पत्र एवं फोन कराना चाहिए। ये बेहतरीन एफर्ट सोचा जा रहा है चयनितों की तरफ से। बघेल सर को अगर ऊपर से सपोर्ट मिलेगा तो मुझे लगता है कि वह तुरंत विद्यालय आवंटन कर देंगे। यदि इसमें किसी तरह की हिचकिचाहट होगी तो उनके द्वारा निर्देशित करके बीएसए ऑफिस पर तो निश्चित रूप से ज्वाइन करा दिया जाएगा। अगर आप सभी चयनितों को बीएसए ऑफिस पर ज्वाइन करा दिया जाए तो बहुत ही बेहतरीन रहेगा। तब तक कम से कम एक सांत्वना तो रहेगी कि हम सभी लोग स्कूल अलॉटमेंट होने तक बीएसए कार्यालय पर तो ज्वाइन किए हैं और यहाँ से हमारी आगे की सभी कार्रवाइयां जो हैं वो सुनिश्चित हो जाएंगी। तो जो एफर्ट ये सोचा जा रहा है चयनितों की तरफ से ये बहुत बेहतरीन है, इसे जरूर अमल में लाना चाहिए। लेकिन आप सभी को बता दें किसी भी तरीके का धरना प्रदर्शन फिलहाल कहीं पर भी नहीं करना है, चाहे SCERT हो, चाहे किसी मंत्री या विधायक के आवास पर हो, केवल केवल अपनी बातों को ज्ञापन के माध्यम से रखना है और माननीय मुख्यमंत्री जी तक और शिक्षा मंत्री जी तक अपनी बातों को पहुंचाना है, जिससे सचिव सर को सरकार का पूर्ण समर्थन प्राप्त हो और जल्द से जल्द आप सभी का स्कूल आवंटन कर दिया जाए। तो ये बड़ी अपडेट थी और आप सभी लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं। कुछ लोग निगेटिव बातें फैला रहे हैं, आप सभी का फरवरी में स्कूल अलॉटमेंट हो जाएगा, ये बिल्कुल अच्छी और सही खबर है आप सभी के लिए। इंतजार करें सारी चीजों का, सारी चीजें सही होंगी। आप सभी लोग अपना प्रयास जरूर करते रहें, इसलिए मैंने पहले वीडियो में भी ये बात बोली थी और इस वीडियो में भी ये बात बोल रहे हैं। तो इस वीडियो में बस इस महत्वपूर्ण अपडेट के साथ इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।